मामला है फिरोजाबाद के वार्ड नंबर चौंतीस का, जहां सड़कें न बनने की वजह से गुस्साए लोगों ने किया nagar nigam का घेराव। वहीं मौजूद लोगों द्वारा बताया गया कि पिछले एक वर्ष से लगातार nagar nigam में शिकायतें की जा रही हैं, लेकिन उसके बावजूद भी nagar nigam प्रशासन द्वारा वार्ड नंबर चौंतीस में फैल रही गंदगी व नालियों का पानी आ रहा है, उसकी कोई सफाई व्यवस्था नहीं की गई है, जिससे गलियों में जलभराव जैसी समस्याएं पैदा हो रही हैं, जिससे आमजनों को आने जाने में खासा दिक्कतों का सामना भी उठाना पड़ रहा है, जिससे वार्ड नंबर चौंतीस की जनता नाराज है, जिसके चलते आज सभी ने इकट्ठे होकर nagar nigam पहुंचकर अपनी बात को रखा। वहीं नगर आयुक्त द्वारा भी आश्वासन दिया गया कि गलियों का निर्माण कार्य जल्द से जल्द शुरू कराया जाएगा। देखिए फिरोजाबाद से हमारे संवाददाता करण कुमार की रिपोर्ट।
आपका श्याम बाबू जी, क्या मामला है?
श्याम बाबू शर्मा।
आज nagar nigam आप लोग आके घेराव किया है, क्या कारण है?
सर मेरी मेरी गलियों में सर अब वो जल का भराव है और सर सबने पानी रोक रखा है और मेरे से बाद वाली गलियां बन गई हैं। मेरी गली साहब कोई सुनवाई नहीं कर रहा है। nagar nigam में आते हैं, विधायक के पास गए सर, उन्होंने लेटर लिखा और, और nagar nigam आज दिन सब लेटर साइड रख दिया कि पैसे आ जाएगा तो बनवा देंगे।
कौन सा वार्ड है आपका, कौन सा मोहल्ला है, मोहल्ला कौन सा है,
वार्ड चौंतीस वार्ड है सर, मोहल्ला ठारपुटा, रेप रोड, फिरोजाबाद।
क्या कारण है? यहाँ पर नगर आयुक्त से मिले आप?
जी सर मिले, उन्होंने ये कह दिया पैसा आएगा तो बन जाएगा, अन्यथा नहीं बनेगा।
कब से परेशानी है?
सर एक एक डेढ़ साल हुए तब सब परेशान है, सब बच्चे सब पानी में गिरते हैं, जल का भराव बहुत है।
क्या नाम है तुम्हारा?
विमलेश।
बिमले जी, nagar nigam आई हो, किस प्रकार के घेराव किया nagar nigam का, क्या कारण है,
गली के चक्कर में आए।
क्या क्या परेशानी है,
गली में ये गड्ढा खोद दे, पानी भर रहा है, लिकरा नहीं जाता है।
कब से परेशानी है ये?
जो कभी से परेशानी है, अब पंद्रह सोलह साल है गई उसी में रहता, अभी कोई नंबर ही नहीं आ रहा है।
कौन सा वार्ड कौन सा है, जगह कौन सी है,
चौंतीस वार्ड है सर, चौंतीस वार्ड।
वार्ड नंबर कौन सा है आपका, कौन सी जगह है?
चौंतीस ठारपुटा।
सर ये वार्ड नंबर चौंतीस से लालपुर से आए हैं सर, क्या मांग है इनकी कि वहाँ के nagar nigam में इन्होंने घेराव किया है?
देखिए, घेराव नहीं किया है। पहली बात तो ये लोग आए, अपनी मांग लेके आए। इनका एक इन लोगों का कहना ये था कि इनकी एक गली है, कच्ची है, आसपास की गलियां बन रही हैं। इनको एक कन्फ्यूजन इस बात से था कि कुछ लोगों ने जो बाद में शिकायत करी उनकी गली पहले बनने लगी, तो उनका एक कन्फ्यूजन दूर किया गया। उनको बताया गया कि नहीं, ये ऐसा नहीं हो सकता है कि एक शिकायत करते तुरंत गली बनना प्रारंभ हो गई होगी, उसमें पूर्व से ही उसका एस्टिमेट बना के सैंक्शन ली गई होगी, तब उसे गली बन रही है। इनको भी हमने आश्वासन दिया है कि हम अपने जो अवर अभियंता उन्हें मौके पर भेजेंगे, उसका परीक्षण करा लेंगे, जो एस्टिमेट वगैरह होगा बनवाएंगे और धन की उपलब्धता के आधार पर उसका भी निर्माण कराया जाएगा।
सर ये एक ज़मीन जो आ रही है डूडा में आ रही है, nagar nigam क्षेत्र में है। अभी ये बता रहे थे छः साल साल से इसी तरीके से परेशान किया जा रहा है कि यहाँ पर आएँ तो डूडा में भेज भेज दिया जाता है और डूडा में जाएँ तो nagar nigam भेज दिया जाता है, क्या कारण है?
देखिए, जहाँ तक ये प्रश्न है कि ज़मीन nagar nigam के अंतर्गत है कि डूडा के अंतर्गत है, तो ये प्रश्न ही अपरिहार्य है, मतलब प्रश्न ही ये सही नहीं है, क्योंकि जो भी जहाँ तक nagar nigam की सीमा है तो वो क्षेत्राधिकार nagar nigam का अवश्य है। लेकिन कुछ जो मलिन बस्तियाँ या जो कुछ अल्प विकसित बस्तियाँ हैं उसमें जो डिस्ट्रिक्ट अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी यानी डूडा है, उनके द्वारा भी शासन से वित्तीय सहायता प्राप्त करते हुए उनमें कार्य कराए जाते हैं। तो सीमा nagar nigam के अंतर्गत ही रहेगी। यहाँ पे तमाम विभाग काम करते हैं, डूडा भी काम करते हैं, nagar nigam खुद काम करते हैं, माननीय विधायक जी की निधि से भी यहाँ काम होते हैं। इसके अलावा जो पी डब्ल्यू डी से संबंधित रोड है वो भी अपना काम करते हैं। तो इस तरीके कार्यदायी विभाग बहुत सारे हो सकते हैं, बट क्षेत्राधिकार nagar nigam का।
Thank you thank you thank you दोस्तों,
आ, आ, क्या कर रही हो अंजलि, इतने में thank you बोल रही हो? अभी तो इनको लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है, तब जाकर हम बोलेंगे इनको thank you.
thank you. तो जल्दी कीजिए ना।